हेलो एंड welcome दोस्तों, Dip Electronics LAB में आपको फिर से एक दफ़ा स्वागत है। दोस्तों आज मेरे पास एक lamination machine आया हुआ है रिपेयरिंग होने के लिए। तो इस मशीन के अंदर प्रॉब्लम है कि इसका जो रोलर है ये तो घूम तो रहा है लेकिन एक साइड घूम रहा है, यानी कि उल्टा साइड घूम रहा है और सीधा साइड नहीं घूम रहा है। इसके अंदर दो मोड है, देखिए रिवर्स और फॉरवर्ड। तो इन दोनों में से जो रिवर्स है वो तो घूम रहा है, लेकिन जब फॉरवर्ड में सिलेक्ट करके इसको चला रहा हूँ तो इसका रोलर जो है नहीं घूम रहा है। इसके अंदर यही प्रॉब्लम है। तो इस वीडियो के अंदर इस प्रॉब्लम को ठीक करेंगे और आपको बताएंगे कि इस प्रकार का अगर प्रॉब्लम आएंगे तो आपको कहाँ कहाँ पर टेस्टिंग करना होगा और कहाँ कहाँ पे कौन सा कंपोनेंट्स आपको देखना होगा इस प्रकार के प्रॉब्लम के लिए। तो अगर आप जानना चाहते हो, सीखना चाहते हो, देखना चाहते हो कि किस तरीके से हमारा ये रोलर ना घूमने का जो प्रॉब्लम है lamination machine का, उस फॉल्ट को किस तरीके से फाइंड आउट करके उसको सॉल्व किया जाता है, पूरा एक्सप्लेन आज के इस वीडियो में आपके सामने मैं करूंगा। दोस्तों आपके पास जब भी इस प्रकार के किसी भी lamination machine के अंदर प्रॉब्लम आपको देखने को मिले, इसके मतलब सबसे फर्स्ट जो स्टेप होता है कि ये जो हमारा स्विच है, ये स्विच को आपको चेक करके देखना है। मैक्सिमम टाइम जो है यही स्विच खराब होता है और अगर आपके मशीन के अंदर ये स्विच खराब नहीं है तो उसके बाद आपको क्या करना है ये भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। फिलहाल अभी इस मशीन को रिपेयर करने के लिए मैं इस स्विच को बाहर निकालता हूं और उसके बाद मैं आपको टेस्ट करके दिखाता हूं कि ये स्विच जो है सही सलामत है या नहीं। तो मैं इस स्विच को खोलने के लिए सारे जो लेग्स है इसके अंदर ये मैंने निकाल लिया हूँ। उसके बाद स्विच को बहुत ही आसानी से आपको पीछे साइड से थोड़ा सा आपको धकेल देना है और धकेलने के बाद ही आपका जो स्विच है वो बाहर निकल आएगा। ये देखिए दोस्तों, स्विच बाहर निकल आया है। और स्विच को टेस्टिंग करने का तरीका मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यही होता है फर्स्ट स्टेप कि इस प्रकार के अगर प्रॉब्लम आपको देखने को मिले तो आपको जो है कौन सा प्रोसेस करना है। तो मैं अपना मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी रेंज पर मैं सेट करूंगा। ये रहा हमारा कंटिन्यूटी रेंज, जहां पे आपको बीप साउंड सुनाई देगा। तो बीप साउंड सुनाई देने के बाद आपको लगेगा कि हमारा स्विच खराब है या नहीं। देखिए सबसे पहले तो बीच वाला जो लेग्स है इसके अंदर मैं टच करूंगा और इस वाले पे टच करूंगा। उसके बाद स्विच को ऑन ऑफ करूंगा। देखिए हमें बीप साउंड सुनाई दे रहा है, दे रहा है आपको बीप साउंड। और दूसरे हम इसको घुमा के एक, एक बार इस साइड में देख लेता हूँ। देखिए दोस्तों बीप साउंड आपको सुनाई दे रहा है, नहीं दे रहा है ना? इसका मतलब हमारा ये स्विच खराब हो चुका है और इसके बदले में हमें नया स्विच को लगाना है इसके अंदर। और नया स्विच को लगाने के बाद दोस्तों इसके अंदर जो फॉरवर्ड में ये रोलर नहीं घूम रहा है उसका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। तो इस स्विच को कंफर्म करने के लिए दोस्तों हम क्या करेंगे कि यहाँ पे देखिए तीन जो लेग है यहाँ पे, जो स्विच के अंदर लगा हुआ था तो बीच वाले में दोस्तों ये येलो वाला वायर लगा हुआ था और ब्लैक और रेड वाला वायर है जो इसको रिवर्स और फॉरवर्ड में घुमाने के लिए मोटर को इस्तेमाल किया जाता है। तो इस चीज़ को कंफर्म करने के लिए मैं क्या करूँगा, इसके अंदर मैं करंट दूंगा और करंट देने के बाद मैं एक एक करके दोनों को टच करके देखूंगा। पहले तो मैं ब्लैक और ये जो येलो वाला वायर में टच करके देखूंगा, अगर रोलर घूमेगा तो मतलब हमारा मशीन और सर्किट जो है सही है। और उसके बाद हम जो रेड वाला येलो वाला वायर है इसको भी हम टच करके देखेंगे, अगर इसमें से भी अगर घूमे जाए हमारा रोलर तो इसका मतलब हमारा सारे सर्किट के अंदर सब कुछ सही है, हमारे स्विच के अंदर प्रॉब्लम है। अगर ना घूमे तो हम इस सर्किट को दोस्तों चेक करूंगा कि कहाँ कहाँ पे टेस्ट करना होगा इस सर्किट के अंदर। दोस्तों यहाँ पे एक छोटा सा सर्किट लगा हुआ है, वो मैं आपको थोड़ी देर बाद में बताता हूँ। सबसे पहले तो मैं इसको टेस्ट कर लेता हूँ इसको टच करके, ताकि मुझे कंफर्म हो जाए कि इसके अंदर जो स्विच है वो स्विच ही ख़राब हुआ है। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा दोस्तों, यहाँ पे दो सौ तीस वोल्ट जो मैं इनपुट कर रहा हूँ अभी दोस्तों, तो मैंने दो सौ तीस वोल्ट इनपुट कर दिया और यहाँ पे देखिए करंट आ चुका है। यहाँ पे देखिए नीचे रेड एल ई डी जल रहा है। तो मैं सबसे पहले जो ब्लैक और येलो वाला वायर है इसको मैं टच कर रहा हूँ। आप देखिए यहाँ मैंने टच करा और देखिए दोस्तों रोलर घूमना स्टार्ट हो चुका है। आपको दिख रहा है रोलर जो है घूम रहा है। तो दोस्तों अब मैं येलो और रेड वाला वायर को मैं टच कर रहा हूँ, देखिए तब भी हमारा रोलर घूम रहा है। और जब मैं ब्लैक और येलो को टच कर रहा हूँ तब भी हमारा रोलर घूम रहा है, यानी कि रिवर्स और फॉरवर्ड दोनों तरीके से हमारा जो रोलर है वो घूम रहा है। इसका मतलब दोस्तों हमें कंफर्म हो गया कि इसके अंदर जो स्विच लगा हुआ था वो स्विच खराब हो चुका है। तो अब हमें इसके अंदर नया स्विच लगाना है। अगर आपको नया स्विच नहीं मिल रहा है दोस्तों तो आप स्विच को भी रिपेयर कर सकते हो, यानी कि इसके अंदर जो मेटल लगा होता है उस मेटल के अंदर मॉइस्चराइज या जंग लग जाने की वजह से ये काम नहीं करता है अंदर से, तो इसको भी आप रिपेयर कर सकते हो। लेकिन दोस्तों रिपेयर करके ज़्यादा नहीं, दिन नहीं चलता है, तो आपके पास एक ही ऑप्शन रहता है, बेस्ट ऑप्शन वो है आप इस जगह पे नया जो है स्विच लगा दीजिए। तो आपको पता चल गया दोस्तों हमारा जो मशीन मान लीजिए ठीक हो चुका है। चलिए दोस्तों स्विच को मैं यहाँ से बॉक्स से बाहर कर लेता हूँ। ये देखिए नया स्विच मैंने दुकान से लेके यहाँ पे रखा हूँ, मेरे पास ये अवेलेबल है। तो मैं अब मैं इसके अंदर लगाने वाला हूँ। और जो कनेक्शन था दोस्तों, कनेक्शन सही से आपको लगाना पड़ेगा, उल्टा कनेक्शन हो गया तो आपका जो पोलैरिटी है वो उल्टा हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे लगा देता हूँ दोस्तों, यहाँ पे इस तरीके से लगा हुआ था, मैं इसको इस तरीके से, ये दोस्तों लग गया है हमारा स्विच। और स्विच लग जाने के बाद इसका जो कनेक्शन था, जिस तरीके से कनेक्शन करा हुआ था आपको उसी तरीके से कनेक्शन करना है। आपको ये भी दिखा देता हूँ कि जो हमारा ये येलो वाला वायर है ये हमारा जाएगा इस बीच वाले पॉइंट पर, और उसके बाद दोस्तों आपका ब्लैक वाला पॉइंट चले जाएगा ऊपर। और थोड़ा सा ये दिक्कतें हो रहा है तो ब्लैक वाला पॉइंट आपको ऊपर लग जाएगा और रेड वाला दोस्तों आपका नीचे लग जाएगा। तो मैं सारे लगा देता हूँ।
दोस्तों सारे कनेक्शन हो चुका है और अब हम इसको एक बार फाइनल टेस्ट करेंगे। इसके अंदर जो स्क्रू लगा हुआ था उस स्क्रू को लगाने से पहले एक बार मैं इसको चला के देखना चाहूँगा कि ये जो हमारा मशीन है वो सही सलामत काम करता है या नहीं, नहीं तो हमारे को फिर से एक बार इसके ऊपर काम करना पड़ेगा अगर सही से नहीं चला तो। तो चलिए दोस्तों, मैं इसके अंदर अब मैं ए सी वोल्टेज दे रहा हूँ, यहाँ पे ए सी लाइन दे रहा हूँ, ए सी लाइन दिया, आप देखिए ये हमारा अभी इस साइड घूम रहा है, फॉरवर्ड में घूम रहा है। और क्योंकि हमारा जो पहले था वो फॉरवर्ड में नहीं घूम रहा था और अब मैं रिवर्स में कर रहा हूँ। देखिए ये देखिए रिवर्स में चलना स्टार्ट हो चुका है। मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ ताकि आपको देखने को मिले। यहाँ पे देखिए अभी जो ये अभी रिवर्स में घूम रहा है और अब मैं इसको फॉरवर्ड में कर रहा हूँ। देखिए फॉरवर्ड में करा, अब इस साइड में घूमना स्टार्ट हो चुका है, यानी कि हमारा जो मशीन जो है दोस्तों अभी जो है ठीक हो चुका है। तो अब मैं इसके अंदर लेमिनेशन का काम बहुत ही आसानी से कर सकता हूँ दोस्तों। तो देखा दोस्तों कितना इजी है इस मशीन को रिपेयर करना। तो दोस्तों मैं आपको यही कहता हूं कि जो भी मशीन आपके पास रिपेयर होने के लिए आते हैं, सबसे पहले तो आपको ऑब्जर्व करना होगा इस मशीन को और और ऑब्जर्व करने के बाद आपको उसके अकॉर्डिंग रिएक्ट करना होगा। आप लोगों को और भी दो तीन चीज़ें मैं बताया कि इसके अंदर अगर ये स्विच सही है फिर भी अगर आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है तो आपको कहाँ कहाँ पर आपको प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है। अगर आपके सर्किट के अंदर कोई भी कंपोनेंट्स खराब हुआ हो और वो कंपोनेंट्स आपको चाहिए तो आप हमारे Online Store पे जाके चेकआउट कर सकते हो। अगर वो कंपोनेंट्स आपको नहीं मिल रहा है हमारे Online Store पर तो आप हमें मेल कर सकते हो। मैं जितना जल्दी हो सके आप लोगों के लिए वो पार्ट्स जो है और वो कंपोनेंट्स मैं प्रोवाइड कराने की कोशिश करूंगा हमारे Online Store पर। मुझे आशा है कि दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया है। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, उसके साथ ही साथ इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। और हाँ दोस्तों, इस चैनल को सब्सक्राइब करके बिल्कुल ना भूलना। तो आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए wish you all the best.